हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB live. दोस्तों आज की Bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोला है। शनिवार को अपने ट्विटर अकाउंट पर प्रशांत किशोर ने लिखा है कि देश भर में बिहार के लोग फंसे पड़े हैं और सीएम नीतीश कुमार जी लॉकडाउन की मर्यादा का पाठ पढ़ा रहे हैं। स्थानीय सरकार कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन सीएम नीतीश कुमार जी ने संबंधित राज्यों से अब तक कोई भी बात क्यों नहीं की। पीएम मोदी के साथ मीटिंग में भी उन्होंने इसकी चर्चा तक नहीं की है। बिहार में डोर टू डोर सर्वे में शहर से लेकर गांव तक संदिग्ध मरीजों की तलाश की जा रही है। सर्दी, खांसी और बुखार वाले मरीजों को लेकर चल रही इस विशेष पड़ताल में अब तक नब्बे हजार से अधिक घरों का दरवाजा खटखटाया गया है। हालांकि इसमें ऐसे परिवार कम ही मिले हैं जिन्हें सर्दी, खांसी और बुखार की समस्या आ रही है। एक सौ से अधिक परिवार मिले हैं जिन्हें जांच के लिए भेजा गया है। डॉक्टर की जांच में कोई ऐसा विशेष मामला सामने नहीं आया है जिस कारण से उनकी जांच नहीं कराई गई है। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों का कहना है कि सर्वे में काफी अहम जानकारी निकलकर सामने आ रही है। संक्रमण के चलते कोटा में फंसे छात्रों को बसें भेजकर उत्तर प्रदेश वापस बुलाने के योगी सरकार के फैसले के बाद अब बिहार सरकार भी इस बात का दबाव बढ़ गया था, जिसके बाद बिहार सरकार ने इस बात से साफ इनकार कर दिया है। सूबे के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने बताया कि हमारी सरकार बच्चों को वापस नहीं बुलाएगी, जो वहां पर फंसे हैं उन्हें वही सुविधा पहुंचाई जाएगी। इसके साथ ही वहां के राज्य सरकार से भी सुविधा देने को कहा जा रहा है। गौरतलब है कि यूपी सरकार ने कोटा में फंसे पाँच हजार पाँच सौ बच्चों को बसों के जरिए वापस घर लाने का काम शुरू किया है। जदयू नेता श्रवण कुमार ने कहा है कि अभी छात्रों तक सुविधा पहुंचाने का काम सरकार कर रही है। इस समय जरूरी यह है कि सभी धैर्य से काम लें और इस आपदा के खत्म होने का इंतजार करें। जब पूरे देश में संक्रमण की वजह से तालाबंदी का ऐलान किया गया तो लाखों की संख्या में अप्रवासी बिहारी मजदूर दूसरे राज्यों से बिहार की ओर पलायन करना शुरू किए थे। इनकी संख्या लगभग दो से तीन लाख के बीच मानी जा रही है। अब आशंका जताई जा रही है कि लॉकडाउन जब खत्म होगा तो इनमें से कईयों की नौकरी जा सकती है। ऐसे में बिहार के बाहर रहने वाले बिहारी बिहार का रुख कर सकते हैं। अब इन्हीं अप्रवासी बिहारियों को लेकर बिहार में सियासत गरमाने लगी है। इसकी शुरुआत तेजस्वी यादव ने कर दी है। ट्वीट करके सीएम नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए तेजस्वी यादव ने कहा है कि बिहार में आने वाले अप्रवासी हो या फिर बिहार के बाहर फंसे अप्रवासी बिहारी, उनके साथ बिहार की सरकार ठीक बर्ताव नहीं कर रही है। जबकि ये वो बिहारी है जो बिहार की अर्थव्यवस्था में सालाना पचास से साठ हजार करोड़ का राजस्व का योगदान करते हैं। आखिर क्यों नहीं सुध ले रही है बिहार सरकार?
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए सामाजिक दूरी ही एकमात्र उपाय है। जनता के नाम दिए संदेश में सी एम नीतीश कुमार ने कहा कि इस महामारी की गंभीरता को देखते हुए प्रत्येक व्यक्ति का सचेत रहना बहुत ही जरूरी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार सभी बिहार वासियों को पूरी मदद कर रही है और बिहार के बाहर दूसरे राज्यों में फंसे लोगों के लिए हम लोग अन्य राज्यों से बात करके आवश्यक मदद उपलब्ध करा रहे हैं। उन्होंने कहा कि राज्य के बाहर फंसे बिहार के मजदूरों एवं जरूरतमंद व्यक्तियों के लिए मुख्यमंत्री राहत कोष से आपदा प्रबंधन विभाग के माध्यम से सहायता राशि के रूप में एक एक हजार रुपये प्रति व्यक्ति के दर से राशि लोगों के खाते में भेजी जा रही है। बिहार सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। जी हां, बिहार सरकार ने फैसला लिया है कि अब राज्य के सभी आंगनबाड़ी केंद्र के सभी बच्चों को दो सौ ग्राम का दूध पाउडर दिया जाएगा। बच्चे पाउडर से दूध बनाकर उसका सेवन कर सकेंगे। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के सचिव अनुपम कुमार ने बताया कि इतनी मात्रा के पाउडर से बच्चे ग्यारह दिनों तक दूध का सेवन कर सकेंगे। फिलहाल सरकार की योजना एक महीने के लिए दूध पाउडर देने की है। आपको बता दूं कि बिहार में एक लाख पांच हजार आंगनबाड़ी केंद्र संचालित है, यानी कि चल रहे हैं। संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए घर घर जाकर सर्वे का काम शुरू किया गया है। सर्वे का काम उन गांव और वार्डों में किया जा रहा है जहां विदेश से लोग आए हैं। मुजफ्फरपुर में स्वास्थ्य विभाग की टीम दो सौ अट्ठाईस गांवों में अगले आठ दिनों में लक्षणों वाले लोगों की तलाश करेगी। आपको बता दूं कि मुजफ्फरपुर जिले में देशबंदी से पहले कुल मिलाकर तीन सौ बीस लोग विदेश से लौटकर घर आए। इनमें से बासठ लोग नेपाल से आए हैं, जबकि दो सौ अंठावन लोग दूसरे देशों से मुजफ्फरपुर लौटे हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा पल्स पोलियो की टीम द्वारा विदेश से घर लौटने वाले गांवों और मोहल्ले की सूची बनाई गई है। ऐसे दो सौ अट्ठाईस गांवों में पल्स पोलियो की टीम घर घर जाकर लक्षणों वाले लोगों का पता लगाने में जुट गई है। सर्वे के लिए मुजफ्फरपुर में तीन सौ इक्यावन टीम बनाई गई है। उत्तर बिहार में शुक्रवार की रात अचानक मौसम में बदलाव हुआ है। आंधी बारिश के साथ जमकर ओलावृष्टि भी हुई है। तीन दिनों में दूसरी बार बारिश से किसानों की फसलों को भारी क्षति हुई है। मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, पश्चिमी चंपारण, मधुबनी, दरभंगा में तेज हवा के साथ बारिश और ओलावृष्टि हुई है। मुजफ्फरपुर में घने बादल के साथ जमकर घंटों आंधी चली, फिर बारिश के साथ ओलावृष्टि हुई। रात दस बजे से कटरा के क्षेत्र में बारिश और ओलावृष्टि शुरू हुई। शहरी क्षेत्र में भी कहीं कहीं बारिश हुई है। तीन दिनों में दूसरी बार पड़ी मौसम की इस मार से किसानों की कमर टूट गई है। इस वैश्विक बीमारी से मुकाबले में बिहार के संक्रमित पीड़ित देश के प्रमुख राज्यों से आगे निकल रहे हैं। संक्रमण से मुक्त होने को लेकर बिहार देश में तीसरे स्थान पर है। सामान्यतः राज्यों सहित अन्य राज्यों से बिहार में मरीज तेजी से स्वस्थ होकर घर लौट रहे हैं। बिहार के अड़तालीस फीसदी संक्रमित पीड़ित स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। बिहार में अब तक पचासी मरीज पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें से सैंतीस मरीज ठीक भी हो चुके हैं। मरीजों की पहचान और इलाज की प्रक्रिया तत्काल शुरू होने से मरीजों का जीवन बचाने में कामयाबी मिल रही है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार बिहार की तुलना में उत्तर प्रदेश में पीड़ितों के स्वस्थ होने के दर सात प्रतिशत, पश्चिम बंगाल में अठारह प्रतिशत, उत्तराखंड में चौबीस फीसदी तो मध्य प्रदेश में मात्र छह फीसदी ही है। राष्ट्रीय स्तर पर यह दर बारह फीसदी है।
लॉकडाउन टू लागू होने के बाद एक बार फिर से दूसरे राज्यों से मजदूरों का पलायन शुरू हो गया है। पिछले तीन दिनों से यू पी, हरियाणा, दिल्ली और राजस्थान से अप्रवासी मजदूरों का लगातार आना जारी है। अब तक एन एच के रास्ते तकरीबन दो हज़ार मजदूर पहुंच चुके हैं। इसके अलावा बड़ी संख्या में खेत, मेर और पगडंडी के रास्ते भी मजदूर पलायन कर रहे हैं। पलायन करने वाले मजदूर उत्तर बिहार के जिलों के हैं। ये मजदूर मालवाहक ट्रकों पर लद कर आ रहे हैं। साइकिल और पैदल भी मजदूरों का पहुंचने का सिलसिला लगातार जारी है। दूसरे प्रदेशों से आने वाले प्रवासी मजदूर की जांच के लिए यू पी बिहार की सीमा पर कोई मुकम्मल व्यवस्था नहीं है। केवल एक चिकित्सा कर्मी थर्मो स्क्रीन कर रहे हैं। पलायन करने वाले प्रवासी मजदूरों के नाम और पता भी रजिस्टर में दर्ज किए जा रहे हैं। बड़ी संख्या में लोग एम्बुलेंस का जुगाड़ करके गोपालगंज के रास्ते दूसरे राज्यों से आ रहे हैं। ऐसे में लोगों की ना तो जांच हो रही है और न ही तलाशी की जा रही है। लॉकडाउन के दौरान यदि आप बेमतलब निकलते हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि आपके माथे पर असामाजिक होने का कलंक लग सकता है। जी हां, यहां पुलिस ने लॉकडाउन तोड़ने वाले लोगों से निपटने के लिए एक नायाब तरीका अपनाया है। जो लोग भी लॉकडाउन का उल्लंघन करते पकड़े जा रहे हैं, उनके हाथों पर पुलिस हम परिवार और समाज के दुश्मन है का ठप्पा लगा रही है। पुलिस के इस गांधीवादी तरीके की काफी सराहना हो रही है। दरअसल ऐसा करने के पीछे पुलिस की मंशा है कि यदि लोगों के हाथ पर ठप्पा मारा जाएगा तो शायद शर्म के मारे ही सही लॉकडाउन तोड़ने की कोशिश ना करें और समाज एवं परिवार का दुश्मन ना बन पाए। लॉकडाउन के बीच बिहार के सरकारी कार्यालयों को खोलने का निर्देश दिया गया है। जानकारी के मुताबिक बीस अप्रैल से बिहार में सभी सरकारी कार्यालय खुल जाएंगे। इसको लेकर राज्य सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से एक गाइडलाइन जारी की गई है, जिसके मुताबिक बिंदुवार कई बातें कही गई है। सरकार चिट्ठी के मुताबिक भारत सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन के हवाले देते हुए बीस अप्रैल से सरकारी अफसरों को कुछ शर्तों के साथ खोलने का आदेश जारी किया गया है। बिहार में संक्रमित मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। राज्य में शाम दो और मरीज में पॉजिटिव पाए गए हैं। जहां नालंदा में सत्रह वर्षीय मरीज में पॉजिटिव की पुष्टि हुई है, वहीं बेगूसराय का एक बयालीस वर्षीय व्यक्ति भी पॉजिटिव पाया गया है। इसके साथ ही राज्य में अब तक कुल पचासी पॉजिटिव केस सामने आ चुके हैं। बिहार के आठ जिलों में चल रही जलवायु के अनुसार खेती योजना काफी सफल रही है। उत्साहित राज्य सरकार ने अब इसे सभी जिलों में लागू करने का फैसला किया है। योजना की जिम्मेवारी लेने वाली संस्थानों की संख्या भी बढ़ेगी। अभी चार संस्थानों को इसकी जिम्मेवारी दी गई है। नए संस्थानों में अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र और अंतर्राष्ट्रीय आलू अनुसंधान केंद्र ने योजना से जुड़ने की सहमति दे दी है। योजना में चयनित खेत में फसल की बुआई बिना जुताई की होती है। पाँच साल तक खेतों की जुताई नहीं होनी है। योजना पर अभी पायलट के रूप में काम शुरू हुआ था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने नवंबर में लॉन्च किया था। आठ जिलों का चयन इसके लिए हुआ है।
राजस्थान के कोटा में फंसे बच्चों को निकालने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोटा से उत्तर प्रदेश के बच्चों को ले जाने के लिए बसें भेजी है। इस फैसले से बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव बेहद खुश हैं। जी हां, तेजस्वी यादव ने ट्वीट करके लिखा है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का ये कदम सराहनीय है, लेकिन बिहार का क्या करे, जहां हजारों छात्र कोटा के जिला अधिकारी से विशेष अनुमति लेकर आए, लेकिन बिहार सरकार ने इन्हें बिहार सीमा पर रोक प्रदेश में घुसने नहीं दिया है। तालाबंदी के बीच घरेलू कामकाज जैसे टीवी, कूलर, पंखा, इन्वर्टर की मरम्मत के लिए लोग मिस्त्री बुला सकते हैं। इसके लिए मिस्त्री के पास कंपनी का पास होना जरूरी है। पटना जिला प्रशासन ने इसकी इजाजत दे दी है। हालांकि इसमें सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल जरूर रखना होगा। कार्यस्थल पर काम करने वालों के लिए सैनिटाइजर और साफ सफाई का ख्याल रखना भी होगा। लॉकडाउन के बीच खाद्य सुरक्षा कानून के दायरे में आने वाले लाभार्थी को एक साथ तीन माह का मुफ्त अनाज के लिए अभी और इंतजार करना होगा। दिल्ली सहित कई राज्य सरकारों ने अभी तक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत खाद्यान्न उठाना शुरू नहीं किया है। कई राज्य ने बहुत कम अनाज उठाया है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत सभी प्रदेश और केंद्र शासित प्रदेशों ने कुल अट्ठाईस लाख टन अनाज उठाया है। बिहार के मुंगेर जिले का जमालपुर बिहार का दूसरा बड़ा हॉट स्पॉट बन गया है। इसके बाद प्रशासन ड्रोन से कई इलाकों की निगरानी कर रहे हैं। आपको बता दूं कि यहां पिछले तीन दिनों के अंदर दस नए पॉजिटिव मरीज मिले हैं। इसके बाद सतर्कता बरतते हुए इस तरह का कदम उठाया गया है। जिला प्रशासन ने तालाबंदी को सफल बनाने के लिए कई इलाकों में ड्रोन का पहरा लगा दिया है। वहीं जिले की एस पी ने इसे सफल बनाने के लिए पुलिस के हर तरह से तैयार होने की बात कही है। दरअसल मुंगेर जिला हॉटस्पॉट के दूसरा पायदान पर है। इसके बाद जिला स्वास्थ्य प्रशासन से लेकर जिला पुलिस प्रशासन के भी कान खड़े हो गए हैं। पटना जिले में दूसरी जगह से आने वाले गाड़ियों की एंट्री को लेकर नियमों में बदलाव किया गया है। अब पटना जिले के सभी बॉर्डर इलाकों में बने चेक पोस्ट पर पुलिस को एक रजिस्टर मुहैया कराया गया है, जिसमें बाहर से आने वाले गाड़ियों के नंबर को नोट किया जाएगा। गाड़ी पर सवार लोगों के नाम, पता और मोबाइल नंबर भी रजिस्टर में पुलिस लिखेगी। दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहाँ तक। कैसा लगा आप लोगों को आज का न्यूज़, जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।